आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, क्वेश्चन बोला है किसी वस्तु के जड़त्व आघूर्ण दो रेखाएँ ए तथा बी से के प्रति निकल निकला जाता है, ठीक है। तो इनके मान जो है क्रमशः I one, I A तथा आई बी है। ए रेखा वस्तु के द्रव्यमान केंद्र से गुजरती है किंतु बी द्रव्यमान केंद्र से नहीं गुजरती। तो इनमें से सही कथन का चयन करें। तो कौन सा कथन हमारा, देखिए चार कथन दिए गए हैं। तो ये हमारा कोई वस्तु है, ठीक है। वस्तु में दो बिंदु है, एक ए बिंदु है, ठीक है, ये एक बिंदु हुआ और एक बिंदु आपका बी है, ठीक है, बी है। अब बोला गया है कि जो ए बिंदु है वो क्या है हमारा, उस द्रव्यमान का, उस वस्तु का द्रव्यमान केंद्र है, ठीक है। ए जो है, ए बिंदु हमारा क्या है, उस वस्तु का द्रव्यमान केंद्र है और बी हमारा नहीं है। तो दोनों रेखाओं पे देखिए समानांतर यदि मान लें हम दोनों को, तो कुछ इस तरीके से दोनों एक दूसरे के समानांतर है, ठीक है। तो हमें बताना है कि ए का जो है, ए के सापेक्ष जो हमारा जड़त्व आघूर्ण निकलेगा वो ज़्यादा होगा कि बी का जो ज़्यादा होगा। तो देखिए मैं मान लेता हूँ कि यदि, यदि हमारा ए जो है द्रव्यमान केंद्र है, जड़त्व आघूर्ण होगा क्या होगा, आई ए है, ठीक है। हमें दिया गया है प्रश्न में, ठीक है। हमारा क्या है, जड़त्व आघूर्ण। तो लिखता हूँ यहाँ पे जड़त्व आघूर्ण, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे जानते हैं कि जो हमारा क्या होता है, एक समानांतर अक्ष प्रमेय होता है, क्या होता है, सम, तो इसके जरिए हम देखिए बी पे हम जो है जड़त्व आघूर्ण निकाल सकते हैं। यदि हमें ए का पता है और बी का भी पता है तो बी का हम निकालेंगे तो बी पे निकालेंगे तो क्या होगा, वो आई बी बराबर क्या हो जाएगा हमारा, यदि ए से बी की दूरी कितनी है, मान लीजिए आर है, ठीक है, आर है, और, और इस पूरे निकाय का द्रव्यमान कितना है, एम है। तो हम इसका जड़त्व आघूर्ण निकालेंगे, क्या निकालेंगे, हो जाएगा हमारा आई ए धन हो जाएगा हमारा एम आर की घात दो। ये हमारा क्या हो जाएगा, जो है समानांतर अक्ष प्रमेय से जो है बी पे जो है क्या आ जाएगा हमारा जड़त्व आघूर्ण आ जाएगा। तो देखिए यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जो हमारा बी पे जो जड़त्व आघूर्ण है वो क्या होगा, ज़्यादा होगा ए पे जड़त्व आघूर्ण की, यदि जो है ए हमारा क्या है, द्रव्यमान केंद्र है। तो यहाँ से हमारा क्या निष्कर्ष निकला कि बी पे जो जड़त्व आघूर्ण आएगा वो ज़्यादा होगा ए के जड़त्व आघूर्ण से। तो यहाँ से देखिए हमारा जो क्या होगा, प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, यदि जो है हमारा रेखाएं समानांतर हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पे बताया मैंने रेखाएं समानांतर हो तो ए का जो जड़त्व आघूर्ण है वो बी के, बी पे जड़त्व आघूर्ण के कम होगा, ठीक है। तो हमारे इस प्रश्न का उत्तर। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।